जी हाँ दोस्तों, तो आप देख रहे हैं आज की वीडियो में महात्मा गांधी के बारे में। ये जो पर्सन है आप इनके बारे में बखूबी जानते हैं और इनसे जुड़ा हुआ एग्जाम में कैसे कैसे क्वेश्चन पूछते हैं आपको भी पता है। तो हम आज उन सभी क्वेश्चंस का संग्रह लेके आए हैं। आज इनके बारे में डीपली हम जो है डिस्कस करेंगे। ये जो है भारत के सबसे लेजेंडरी फिगर रहे हैं। तो आइए देखते हैं इनके बारे में। जैसे महात्मा गांधी, ये जो टॉपिक है हर एक एग्जाम में एक दो क्वेश्चंस इनसे आते ही हैं। तो देखिए इनका जो पूरा नाम रहता है वो है मोहनदास करमचंद गांधी। तो क्वेश्चन पूछता है कि महात्मा गांधी का पूरा नाम क्या है, तो क्या हो जाएगा? मोहनदास करमचंद गांधी। फिर है कि इनका जन्म कब हुआ था, तो इनका जन्म हुआ था 2 अक्टूबर। कितना हुआ था? 2 अक्टूबर 1869। अगर स्थान की बात की जाए तो पोरबंदर, और वो किस राज्य में पड़ता है? तो गुजरात। तो भारत के गुजरात राज्य के पोरबंदर स्थान पे इनका जन्म हुआ था। अब बात की जाए इनके पिता की, तो पिता का नाम है इनका करमचंद गांधी। करमचंद होगा, करमचंद गांधी। इनको हम काबा गांधी के नाम से भी जानते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन एग्जाम में आ भी चुका है कितनी बार कि करमचंद गांधी को किस नाम से जाना जाता है, तो क्या हो जाएगा? काबा गांधी। वो क्या थे? तो वो एक दीवान थे। क्या थे? दीवान। दीवान यानी राजस्व मंत्री की बात की जा रही है। तो क्वेश्चन पूछता है कि वो किस किस जगह के दीवान थे, और ऑप्शन में दे देगा राजकोट, बांकानेर, पोरबंदर, ऊपर उपयुक्त में सभी। तो वो जो थे करमचंद गांधी, वो राजकोट, बांकानेर और पोरबंदर तीनों जगह के क्या थे? दीवान, राजस्व मंत्री। अब नेक्स्ट है आपका कि माता, उनकी माता का नाम है पुतली बाई। क्या नाम है? पुतली बाई। फिर है उनकी पत्नी के जिक्र किया गया है, तो देखिए उनकी पत्नी का नाम था कस्तूरबा गांधी। कस्तूरबा से उनका विवाह होता है जब गांधी जी कितने वर्ष के थे? 13 वर्ष के। और कस्तूरबा जी का उम्र था कितना? 9 वर्ष। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में कितने बार आया है कि गांधी की उम्र कितनी थी जब उनका शादी हुआ, तो उनकी उम्र थी 13 वर्ष और कस्तूरबा की उम्र थी 9 वर्ष। फिर कहता है कि उनके पुत्र कितने थे, तो पुत्र वैसे तो थे 4, लेकिन जो है एक दत्तक पुत्र भी था। तो देखिए 4 पुत्र कौन कौन से थे? हीरालाल, मणिलाल, रामदास, देवदास, ये चारों पुत्र थे उनके, और एक था दत्तक पुत्र। ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार आया है कि किस व्यक्ति को गांधी जी का दत्तक पुत्र कहा जाता है, तो वो थे जमनालाल बजाज। तो आगे चलिए हम देखते हैं, ये था उनका फैमिली बैकग्राउंड। और फिर इसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं। देखिए हमारा नेक्स्ट है कि प्रारंभिक शिक्षा गांधी जी की कहाँ से हुई। तो प्रारंभिक शिक्षा जो थी उनकी वो राजकोट से हुई थी। कहाँ से हुई थी? राजकोट से। फिर अगर हम बात करते हैं माध्यमिक शिक्षा, प्रारंभिक शिक्षा में होता क्या है, 1 to 5 की जो बात करते हैं, मतलब शुरुआती दौर में जब बच्चों को शुरू से सिखाया जाता है, तो वो शिक्षा उनकी राजकोट से हुई थी। अगर माध्यमिक शिक्षा की बात की जाए तो वो श्यामल दास कॉलेज, और वो कॉलेज कहाँ है? तो भावनगर गुजरात, ये भी गुजरात राज्य में ही पड़ता है।
तो उनकी जो माध्यमिक शिक्षा थी वो श्यामल दास कॉलेज भावनगर गुजरात से हुई थी। अब पूछता है कि उन्होंने वकालत कहाँ से किया। आप जानते ही हैं कि महात्मा गांधी क्या थे, एक वकील थे। तो उन्होंने वकालत जो है लंदन से किया था। कहाँ से? लंदन से। और वो भी कहाँ से? तो इनर टेम्पल से। अब कहा जाए कि उनका जो सत्र था वकालत का वो कहाँ से, सॉरी कब से कब तक था, तो था 1888 से 1891। यानी कि वकालत उन्होंने किया इनर टेम्पल लंदन से, और उनका जो सत्र था वो 1888 से 1891, 1888 से 1891 तक। और फिर क्या होता है कि जो है 1891 में वो क्या हुए, भारत लौटे और बॉम्बे में वकालत शुरू की। तो बॉम्बे शहर में उन्होंने क्या शुरू किया, वकालत। कहाँ से लौटने के बाद? तो लंदन से। लंदन कहाँ पड़ता है? तो ये इंग्लैंड में पड़ता है। फिर इसमें कह रहा है कि 1893 गुजरात के व्यापारी जो थे उनका नाम था दादा अब्दुल्ला। तो उनका जो है मुकदमा लड़ने के लिए वो कहाँ जाते हैं? तो दक्षिण अफ्रीका। यानी कि 1891 में गांधी जी जब भारत लौटे तो भारत में उन्होंने बॉम्बे शहर में वकालत शुरू किया। शुरू करने के बाद उन्हें एक और जो है वो वकील थे, तो उन्हें एक मुकदमा मिला। वो किनका मुकदमा था? दादा अब्दुल्ला का। तो दादा अब्दुल्ला जो थे उनका मुकदमा लड़ने के लिए वो कहाँ जाते हैं? तो दक्षिण अफ्रीका। दादा अब्दुल्ला क्या थे? तो वो एक व्यापारी थे। क्या थे? व्यापारी। तो उनका मुकदमा लड़ने के लिए वो दक्षिण अफ्रीका जाते हैं। वहाँ जाने के बाद मुकदमा जीत भी जाते हैं। क्या होता है? मुकदमा जीत जाते हैं, लेकिन वहाँ वे रंग भेद की नीति का शिकार हो जाते हैं। अब ये रंग भेद क्या है? तो रंग भेद में दो चीज़ें थी, एक था श्वेत और एक था अश्वेत। तो जो श्वेत लोग थे, श्वेत यानी कि सफ़ेद, अश्वेत यानी कि काले। तो जो सफ़ेद लोग थे और काले लोग थे उन लोगों में भेदभाव था। जो सफ़ेद लोग थे उनकी अगर जनसंख्या की बात की जाए तो उनका जनसंख्या 1/4 था, और अगर अश्वेत की बात की जाए तो उनका जनसंख्या था 3/4। यानी कि अगर 100 लोगों में बात की जाए तो 100 में 25 लोग थे श्वेत और 75 लोग थे अश्वेत। तो वहाँ पे जो 25 लोग ही थे श्वेत यानी कि सफ़ेद लोग, गोरे लोग, तो वो जो है 75 लोगों को परेशान करते थे, उन्हें किसी भी प्रकार का अधिकार नहीं देते थे। इस मामले में वहाँ गांधी जी फंस गए। तो आइए फिर आगे है कि गांधी जी समस्या, हाँ अब देखिए उसमें एक चीज़ और था कि दक्षिण अफ्रीका जो है में एशिया मूल के जो भी निवासी थे, एशिया मूल के यानी कि जो भी लोग एशिया महादेश के रहने वाले थे, उनकी जो समस्याएं थी उन समस्याओं का उन्होंने क्या किया, तो समाधान किया। क्या किया? समाधान किया। फिर नेक्स्ट है कि गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में कब से कब तक रहे। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, VVI question है। तो गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में कब से कब तक रहे हैं? तो 1893 से 1914।
कुल बात की जाएगी कितने वर्ष तक रहे हैं, तो 21 वर्ष तक। कितने वर्ष तक? 21 वर्ष तक। आप इसमें से आए तो इसमें से माइनस कर सकते हैं। फिर है कि 1894, अब गांधी जी वहाँ पहुँचे थे 1893 में। उसके ठीक एक साल बाद उन्होंने नडाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना कर दी 1894 में। जगह कौन सी थी? तो दक्षिण अफ्रीका। आइए फिर नेक्स्ट देखते हैं हम आगे। देखिए जैसे अब यहाँ पे है 1893 से 1914, 1893 से 1914 तक गांधी जी 3 बार भारत आए। तो क्वेश्चन पूछता है कि गांधी जी भारत कितने बार आए थे? तो गांधी जी कितने बार भारत आए थे? 3 बार। कहाँ से? दक्षिण अफ्रीका से। वो दक्षिण अफ्रीका में कब से कब तक रहे हैं? तो 1893 से 1914 तक। वो उस बीच में 3 बार आए हैं। जब 3 बार आए हैं तो तीनों बार का यहाँ पर हमने जिक्र किया है। पहली बार जब गांधी जी आए तो वो गए कितने थे? 1893 में। किस लिए गए थे? तो दादा अब्दुल्ला के मुद्दे को लेके मुकदमा उनका लड़ने गए थे। वहाँ पे वो जीत भी गए थे। तो 1893 में गए और 1897 में जब वो पहली बार आए तो उस दौरान उन्होंने अपनी पत्नी और बच्चों को ले जाने के लिए आए थे। यानी कि भारत जब वो आए थे पहली बार तो अपने पत्नी और बच्चों को ले जाने के लिए आए थे। फिर दूसरी बार जब वो आए तो कब आए थे? 1901 में। जब वो 1901 में आए तो वो कांग्रेस के अधिवेशन में शामिल हुए। वो अधिवेशन कहाँ हो रहा था? तो वो अधिवेशन दिनसा वाचा में हो रहा था। कहाँ हो रहा था? दिनसा वाचा में। जब गांधी जी वापस तीसरी बार भारत लौटे तो वो हमेशा के लिए भारत लौटे, यानी कि 1915 के बाद गांधी जी कभी भी दक्षिण अफ्रीका में नहीं गए थे, यानी कि हमेशा के लिए भारत लौट गए। भारत लौटने पर जो है, अब देखिए वो कितने तारीख को लौटे हैं, तो 1915 में 9 जनवरी, कितने तारीख को? 9 जनवरी को लौटे हैं। और उस तिथि को हम लोग मनाते हैं प्रवासी भारतीय दिवस। क्या मनाते हैं? प्रवासी भारतीय दिवस। अब कह रहा है कि दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी के प्रमुख आश्रम, तो गांधी जी ने वहाँ पे 2 आश्रमों की स्थापना की। पहला था फिनिक्स फॉर्म की स्थापना की और वो स्थान था डरबन। तो ये उनका पहला आश्रम था, मतलब लाइफ का पहला था, और दक्षिण अफ्रीका में भी पहला था। तारीख क्या था? 2 सितंबर 1904, 2 सितंबर 1904। उस टाइम पे उन्होंने फिनिक्स फॉर्म की स्थापना की, स्थान था डरबन, दक्षिण अफ्रीका। फिर जो है दूसरा उनका जो आश्रम था टॉलस्टॉय नाम था उसका, और स्थान था जोहानसबर्ग, वो भी कहाँ? तो दक्षिण अफ्रीका में। तो ये दक्षिण अफ्रीका में उनके द्वारा किए गए 2 आश्रम थे। पहला था 2 सितंबर 1904 को, दूसरा था 30 मई 1910 को। पहला था फिनिक्स फॉर्म, दूसरा था टॉलस्टॉय। पहला था डरबन में और दूसरा था जोहानसबर्ग में। तो आइए हम नेक्स्ट देखते हैं।
देखिए, अब बात की जाए उनके राजनीतिक गुरु की, तो उनके राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले। क्या नाम था उनका? गोपाल कृष्ण गोखले। इनसे जुड़े हुए क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ज़्यादा आते हैं। तो ये देखते हैं इनके बारे में कि कहानी क्या थी। तो कह रहा है कि दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी की मुलाकात गोपाल कृष्ण गोखले से हुई। तो गोपाल कृष्ण गोखले से उनकी मुलाकात कहाँ हुई थी? तो उनकी मुलाकात हुई थी दक्षिण अफ्रीका में। किससे हुआ था? तो गोपाल कृष्ण गोखले से। उन्होंने गोपाल कृष्ण गोखले जी को अपना राजनीतिक गुरु स्वीकार किया। वहाँ पे उन्होंने गोपाल कृष्ण गोखले को अपना राजनीतिक गुरु स्वीकार किया। साथ ही साथ कह रहा है कि और पूछा कि बताइए कि हमें क्या करना चाहिए। क्या पूछा उन्होंने? कि बताइए कि हमें क्या करना चाहिए। तो उनका गोपाल कृष्ण गोखले जी का कहना था कि देखिए, गोखले जी ने कहा कि जब तक आप किसी बड़े क्रांतिकारी के पुस्तकों को पढ़ नहीं लेते तब तक आप सफल नहीं हो सकते। यानी जो उनके गुरु थे, राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले, उनका सीधा सीधा मानना था कि जब तक, यानी गांधी जी जब तक किसी भी बड़े क्रांतिकारी का किताब जब तक पढ़ नहीं लेते वो अपने मकसद में कामयाब नहीं होंगे। तो उन्होंने जो है गोपाल कृष्ण गोखले की बात मानी। सबसे पहले उन्होंने पढ़ा जॉन रस्किन की किताब जिसका नाम था अन टू this last. ये भी एग्जाम में बहुत बार आ चुका है, बहुत सारे एग्जाम में। अब इस जो है इस किताब में क्या विशेषता, तो उसमें एक चीज़ था कि व्यक्ति का कल्याण सबके कल्याण में निहित है, ठीक। दूसरा चीज़ है कि उस किताब से उनको सीख क्या मिली कि भूख हड़ताल सबसे बड़ा हथियार है। तो क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है कि भूख हड़ताल की सीख किससे मिली, तो जॉन रस्किन की जो किताब थी उसका नाम था अन टू this last, उसी बुक से उन्हें भूख हड़ताल की जो है भूख हड़ताल सबसे बड़ा हथियार है, इसकी सीख मिली थी। आइए देखते हैं, इन्होंने दो और किताबें पढ़ी हैं। देखिए, गांधी जी ने जॉन रस्किन के साथ साथ डेविड थोस का किताब पढ़ा और लियो टॉल्स्टॉय का किताब पढ़ा। तो इसमें लियो टॉल्स्टॉय भी इम्पोर्टेंट है, क्यों? क्योंकि पूछता है कि उन्होंने जो है आंदोलन की सीख किससे ली थी, तो लियो टॉल्स्टॉय से ली थी, उनकी जो किताब थी उससे। और वो आंदोलन कैसा होना चाहिए, तो उस किताब में बताया गया था कि वो आंदोलन अहिंसक था। यानी कि किताब पढ़ने से उनको दो चीज़ों की जानकारी विशेषता हुई। पहला कि हमें भूख हड़ताल करना है, साथ ही साथ हमें आंदोलन जो करना है वो कैसा आंदोलन करना है, तो अहिंसक आंदोलन करना है। अब देखिए यहाँ पे ये दोनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला जो है कि उनको भूख हड़ताल की सलाह किससे मिली, तो वो था जॉन रस्किन की किताब जो थी ऑन टू this last. और अगर बात की जाए कि अहिंसक आंदोलन की जो सीख थी या आंदोलन की जो सीख थी वो किससे थी, तो वो लियो टॉल्स्टॉय से मिली। और फिर क्या होता है कि उनकी जो आत्मकथा थी उसको क्या नाम है, तो उसको हम लोग बोलते हैं इंग्लिश में my experiment with truth, Hindi में होता है सत्य के साथ मेरे प्रयोग। अब ये जब प्रकाशित हुआ यानी कि पब्लिश कब हुआ था, तो 1915 में। और इसमें कब तक की घटनाओं का जिक्र किया गया है, तो ये हो जाएगा 1920, यानी कि लगभग 1920 तक की जो घटना है उसका जिक्र किया गया है और ये प्रकाशित हुआ है 1915 में। आइए फिर उनके बारे में नेक्स्ट देखते हैं हम। देखिए नेक्स्ट है कि गांधी जी का जो सिद्धांत था वो क्या था, तो गांधी जी का सिद्धांत था सत्य और अहिंसा। मतलब दो ही रास्तों पर चलना है, एक तो सत्य के रास्ते पर और एक अहिंसा, मतलब किसी भी प्रकार की हिंसा नहीं करना है, किसी भी प्रकार के जीवों का जान नहीं लेना है और हमेशा सत्य के मार्ग पर चलना है। साथ ही साथ था कि सर्वोदय, दलितों और अछूतों का उत्थान। उत्थान मतलब होता है, इसको हम लोग ऐसे ग्रोथ बोल सकते हैं इंग्लिश में, कि जो भी परिवार दलित वर्ग में हो या जिनको समाज से मतलब दूर रखा जाता है, जिनके छुए हुए वस्तुओं का उपयोग नहीं किया जाता है, यानी अछूतों और दलितों, इन दोनों व्यक्तियों को समाज में एक जो है क्या बोलते हैं उसको, उनको एक रूप देना और उनको समाज में आगे लाना, उनका सिद्धांत यही था। आगे कि गांधी जी ने कहा कि मेरे और मार्क्सवाद, ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट थी उनकी कि उनके और मार्क्सवाद के बीच में जो है एक ही समानता थी, और वो क्या थी कि दोनों के दोनों अराजकतावाद के समर्थक थे। तो क्वेश्चन पूछता है कि गांधी जी के अनुसार मार्क्सवाद और उनमें क्या समानता थी, तो दोनों क्या थे, अराजकतावाद के समर्थक थे। तो ऐसा भी पूछ सकता है कि गांधी जी के अनुसार मार्क्सवाद क्या था, तो अराजकतावाद के समर्थक था। आगे है कि उनका जो है सोच क्या था कि राज्य विहीन समाज का निर्माण करना। फिर था कि समाजवादियों में व्यक्तिवादी और मार्क्सवादी बसता है। उनका मानना था कि जो भी समाजवादी हैं उनमें व्यक्तिवादी और मार्क्सवादी दोनों बसता है, और साथ ही साथ मार्क्सवादी क्या था, तो अराजकतावाद का समर्थक था। फिर है कि राजनीति का उद्देश्य, अब उनका मानना था कि जो राजनीति होनी चाहिए उसका उद्देश्य क्या होना चाहिए, तो जन कल्याण। जन मतलब होता है जनता या लोग, तो लोगों का कल्याण के लिए सक्रियता, सक्रियता मतलब फुली रूप से एक्टिव होना, क्या होना, एक्टिव होना।
न कि लोभ और लालच करना, यानी कि वो जो राजनीति चाहते थे उस राजनीति में किसी भी प्रकार का लोभ और लालच नहीं होना चाहिए। पूरी तरह से वो जो राजनीति है वो सक्रियता रूप से जन कल्याण, लोगों की भलाई के लिए होनी चाहिए। फिर एक परिवार नियोजन कैसा होना चाहिए, तो आत्मनियंत्रण, यानी कि खुद पे सेल्फ डिपेंडेंट होनी चाहिए। फिर है कि गलत साधन, उनका ये भी स्टेटमेंट बहुत बड़ा था, एक ये, फिर एक ये, और आपका जो है ये तीनों बहुत ही इम्पोर्टेंट है। उनका सीधा सीधा कहना था कि गलत साधन कभी भी सही उद्देश्य तक नहीं ले जा सकते, यानी कि अगर हम किसी भी गलत रास्ते का प्रयोग करते हैं तो हम अपने जो है सही मंजिल को पा नहीं सकते। तो वही है कि गलत साधन कभी भी सही उद्देश्य तक नहीं ले जा सकते या सही मार्ग तक नहीं पहुंचा सकते। आइए नेक्स्ट देखते हैं हम। देखिए, जैसे गांधी जी के जो आध्यात्मिक गुरु थे उनका नाम था नारायण गुरु। क्या नाम था? नारायण गुरु। और जो उनके राजनीतिक गुरु थे उनका नाम था गोपाल कृष्ण गोखले। इनके बारे में हमने पहले भी जिक्र किया, लेकिन एक चीज़ छूट गया था, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट VVI है। गोपाल कृष्ण गोखले ने जब गांधी जी कहाँ से आ रहे थे, तो दक्षिण अफ्रीका से भारत लौट रहे थे, तो गोपाल कृष्ण गोखले ने यानी कि उनके राजनीतिक गुरु ने उनसे कहा, गांधी जी से कहा, क्या कहा कि भारत का एक वर्ष तक भ्रमण करना, भ्रमण करना यानी कि घूमना, वो भी कैसे, तो खुले कान, मतलब कान खोलकर और बंद मुंह के साथ, यानी मुंह बंद करके किसी से कुछ बोलना नहीं है, सिर्फ लोगों की बातों को सुनना है। क्या करना है, तो भारत का एक वर्ष तक भ्रमण करना है खुले कान और बंद मुंह के साथ। तो ये गोपाल कृष्ण गोखले का कहना था, वो भी जो है गांधी जी से उन्होंने कहा था। अगर बात की जाए तो गोपाल कृष्ण गोखले की मृत्यु कब हुई? गोपाल कृष्ण गोखले की मृत्यु 1915 में हुई, यानी कि गांधी जी जब वहाँ से वापस लौट चुके थे तब उनकी मृत्यु हुई। आइए नेक्स्ट देखते हैं हम।